इस वीडियो में आप जानेंगे 10 ऐसे क्रिटिकल Metrics जो आपको मदद करेंगे आपके Online Coaching Business को 10 गुना ग्रो करने के लिए। नमस्ते, मैं हूं विश्वनाथ, तो स्वागत है आपका Teachmore पे। जैसे आप जानते हैं कि Teachmore के माध्यम से आप अपने कोर्सेज को बहुत ही आसानी से लॉन्च कर सकते हैं और अपने कोचिंग बिजनेस को, Online Coaching Business को और भी ग्रो कर सकते हैं without any problem, without any technical knowledge. और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो अभी आप सोच रहे हैं कि ये Metrics क्या होता है। Metrics का मतलब होता है कि जब भी आप अपना कोई भी कंटेंट सेल कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल वेबसाइट तैयार कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, इवन जो आप बाइक चलाते हैं, गाड़ी चलाते हैं, इंटरनेट यूज़ करते हैं, वहाँ पे आप Metrics को इस्तेमाल करते हैं, यानी नंबर्स को इस्तेमाल करते हैं एनालाइज करने के लिए। तो यहाँ पे मैं आज आपको बताने वाला हूँ 10 ऐसे क्रिटिकल Metrics जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जब भी आप अपने कोर्सेज को सेल करते हैं। अगर आप अपने कोर्सेज को Teachmore के माध्यम से सेल कर रहे हैं या अपने कोचिंग बिजनेस को और बढ़ाना चाहते हैं। Metrics क्यों मैटर करता है? सिंपल सा आंसर है। फॉर एग्जांपल अगर आप गाड़ी चला रहे हैं, अगर उसका माइलेज कम है तो खर्चा आपका कितना बढ़ेगा या कम होगा? डेफिनेटली बढ़ेगा। और अगर आपकी गाड़ी का माइलेज बेहतर है, यानी माइलेज अच्छा मिल रहा है, तो फिर आपका खर्चा कितना कम होगा या ज़्यादा होगा? ऑब्वियसली कम होगा। तो उसी तरीके से यहाँ पे Metrics के माध्यम से आप एनालाइज कर पाएंगे कि आपका जो कंटेंट है उसका परफॉर्मेंस कैसा है, उसको किस तरीके से बेहतर बना सकते हैं, कहाँ पे आपका जो प्रॉब्लम हो रहा है वो प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर पाएंगे और वो प्रॉब्लम को कैसे आइडेंटिफाई कर पाएंगे। तो चलिए जान लेते हैं कौन सा Metrics आपको मॉनिटर करना है ताकि आप अपने बिजनेस को आसानी से ग्रो कर सकें, अपने कोचिंग बिजनेस को ग्रो कर सकें। यहाँ पे जो भी पॉइंट्स मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत ही वाइटल होता है। यहाँ पे सिर्फ वीडियो देख लिया समझ लिया ऐसा नहीं होगा, आप इसको नोट्स लीजिए या इस वीडियो का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। जो भी पॉइंटर्स मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही वाइटल है आपके लिए, और इस पॉइंटर्स को अगर आप फोकस करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, अपने बिजनेस को आप टेन एक्स ईजिली ग्रो कर सकते हैं। सबसे पहला चीज़ होता है कि लीड जनरेशन और opt in rate. For example अगर आप लीड का मतलब क्या होता है कि हर एक कस्टमर, हर एक विजिटर आपका कस्टमर नहीं बनता है। और यहाँ पे लीड का मतलब होता है कि those people who are interested in your product and service. तो आपको फिगर आउट करना पड़ेगा जो भी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी चला रहे हैं, पेड हो गया, नॉन पेड हो गया, ऑर्गेनिक हो गया, फ्री मार्केटिंग हो गया, जो भी आपका मार्केटिंग चैनल है वहाँ से जो भी लीड आपके पास आ रहा है, जो भी इंटरेस्टेड कस्टमर आपके पास आ रहा है, इंटरेस्टेड लीड या इंटरेस्टेड प्रोस्पेक्ट जो आपके पास आ रहा है वो कितना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप 100 लोगों को अट्रैक्ट करते हैं, 100 लोग आपके पास आते हैं और वहाँ पे सिर्फ 2 अगर आपका लीड जनरेट होता है तो आपका लीड कन्वर्शन रेशियो या लीड जनरेशन रेशियो कितना होता है? 2%। आपका टारगेट क्या होगा, किस तरीके से मैं ग्रो कर पाऊंगा। सबसे पहले लोग आपकी लीड बनते हैं, फिर जाके आपके कस्टमर बनते हैं। सो इसलिए this is very important to understand what is your lead generation role. और उसके बाद लीड बनने के बाद क्या होता है, फिर आप उनको सेल करते हैं। 100 लीड आपके पास आए हैं तो 100 लीड कन्वर्ट होंगे क्या पेइंग कस्टमर के हिसाब से? कभी नहीं। तो यहाँ पे 100 लीड में से कितने कन्वर्ट होते हैं, 2, 3, 4, 5, 10, ये आपको एनालाइज करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे इसी के ऊपर आप अपना सेल्स फनल जो है वो डिस्कवर करेंगे, उसको एडजस्ट करेंगे, उसको आप फर्दर प्रोसेस करेंगे। और उसी के साथ साथ रिफंड रेट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। बहुत सारे customers, because not every customer is for you and not every one is your customer. यहाँ पे बहुत बार हड़बड़ाहट में या बहुत ही कंफ्यूज हो जाते हैं, आपका कोर्स परचेज कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये भी आपको फिगर आउट करना पड़ेगा कि अगर आपका रिफंड रेट बहुत ज़्यादा हो जाता है, definitely have a refund policy, क्योंकि आपके कस्टमर के ऊपर ये फेथ बिल्टअप होता है कि हाँ मैं अगर ये कोर्स लेता हूँ, मुझे अगर पसंद नहीं आया तो फिर मुझे रिफंड मिलने का चांसेस हो जाता है। तो इसलिए रिफंड रेट अगर आपका बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब हो जाता है कि आप सही टारगेट ऑडियंस को टारगेट नहीं कर रहे हैं, जो आपके कोर्सेज को परचेज कर रहे हैं वो आपके कंटेंट का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं या उनके साथ कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। So this is very important to understand that refund rate अगर बहुत ज़्यादा है उसको कैसे रिड्यूस करें। You can talk to your customers directly, indirectly. Indirectly मतलब आप एक मास वीडियो बना के आप रीच आउट कर सकते हैं। अगर आपके पास फोन नंबर है, ईमेल है, उनके साथ डायरेक्टली आप बात कर सकते हैं। नेक्स्ट हो जाता है कस्टमर रेटिंग। कस्टमर आपको कितना रेटिंग दे रहा है आपकी वेबसाइट में, ऑनलाइन में, गूगल में, यूट्यूब में, अमेजोन में, जहां पे भी आप अपना प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं वहां पे आपको क्या रेटिंग मिल रहा है, क्योंकि इसी की इसी के ऊपर बेसिस करके दूसरे लोग जो है आपके कंटेंट को खरीदेंगे या आपके कंटेंट को परचेज करेंगे। cost per acquisition, अगर आपका cost per acquisition बहुत कम है तो फिर डेफिनेटली आप उसको स्केल अप कर पाएंगे। अगर आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बहुत ज़्यादा है तो आपको रिड्यूस करना पड़ेगा, नहीं तो आपका प्रोडक्ट का कॉस्ट वो जो है कवर नहीं हो पाएगा, आपका जो है लॉस हो सकता है। This is very very important. तो मैंने जो पांच पॉइंटर्स आपको बताए हैं, कौन सा पॉइंट आपने कभी सुना भी नहीं होगा, कौन सा पॉइंट अभी आप फॉलो कर रहे हैं, कौन सा डेटा, कौन सा Metrics आप डेफिनेटली एनालाइज करें, डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अभी यहाँ पे एक क्विज मैं आपको बताने वाला हूँ, definitely it all depends, it doesn't really matter though, because you this is the video, this is the video where you can improve yourself. तो पांच पॉइंट्स तो मैंने आपको बता दिए, पांच पॉइंट्स में से कौन सा मेट्रिक आप फॉलो कर रहे हैं, कौन सा नहीं कर रहे हैं, और यहाँ पे आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपका स्कोर क्या है। आउट ऑफ टेन आपने कितने Metrics को फॉलो किया है, कितने Metrics को आप एनालाइज कर रहे हैं, डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, because this is where we are learning, we are learning together to grow together, ताकि आप अपने business को ग्रो कर पाए, आप अपने कोचिंग business को और भी डेवलप कर पाए। नेक्स्ट हो जाता है ट्रैफिक। क्वालिटी ऑफ ट्रैफिक कैसा आ रहा है, उसका बाउंस रेट कितना है, कितने देर तक वो आपके वेबसाइट में रह रहे हैं, आपके कौन से कंटेंट को वो ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं, ज़्यादा एंगेज कर रहे हैं। This is very important, क्योंकि उसी तरीके से आप अपने कंटेंट प्लान को, अपने कंटेंट का जो बेस है उसको तैयार कर पाएंगे, फर्दर ग्रो कर पाएंगे। रीच आपको देखना पड़ेगा कि कहाँ पे आपका रीच हो रहा है। आपका पेड एडवर्टाइजमेंट में रीच ज़्यादा है, ऑर्गेनिक जो आपका लीड आ रहा है, ऑर्गेनिक आपके पास जो ट्रैफिक आ रहा है यूट्यूब से ज़्यादा आ रहा है, फेसबुक से ज़्यादा आ रहा है, ट्विटर, लिंक्डइन कहाँ से ज़्यादा आ रहा है, ये आपको सबसे पहले डिफाइन करना पड़ेगा। रीच के साथ साथ जब भी आपका ट्रैफिक आ रहा है उसका एंगेजमेंट कितना है, कितने देर तक वो आपके कंटेंट के साथ एंगेज कर रहे हैं, एंड क्लिक्स, कितने सारे क्लिक्स आपको मिल रहे हैं, क्योंकि जब भी वो आपके वेबसाइट में आते हैं वहाँ पे वो क्लिक करेंगे, आपके अलग-अलग पेजेस में जाएंगे, आपके अबाउट मी सेक्शन में जाएंगे, प्राइसिंग सेक्शन में जाएंगे, तो कौन-कौन से सेक्शन में जाके वो देख रहे हैं, this is very important. And also cost per lead, cost per acquisition is different, cost per lead is also different, क्योंकि हर लीड आपका कन्वर्ट नहीं होगा, जो भी आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है वो भी आपका अलग होगा। So make sure that you are not confusing cost of per lead.
with cost of acquisition. तो ये थे 10 Metrics. आपने कितने Metrics को फॉलो किया है, कौन से Metrics को आप फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे एनालिटिकल टूल आपको मिल जाते हैं जिसके माध्यम से आप इनको फोकस कर सकते हैं, आप इनको एनालाइज कर सकते हैं और फिगर आउट कर सकते हैं कि कहाँ पे आपका जो है ड्रेन आउट हो रहा है, आपके रिसोर्सेज ड्रेन हो रहे हैं, आपका पैसा जो है ड्रेन हो रहा है, कहाँ पे आप इंप्रूव कर सकते हैं। बिकॉज इसी को लेके आपको ज़्यादा रिसर्च करना पड़ेगा और जितना अच्छा आप इसको मैनेज कर पाएंगे, जितना अच्छा आप इसको एनालाइज कर पाएंगे, उतना अच्छा आप अपने ऑडियंस के साथ रीच आउट कर पाएंगे और ग्रो कर पाएंगे। सो 10 आउट ऑफ 10 आपको डेफिनेटली मिलेगा, क्योंकि आप अगर इस चैनल पे नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और यहाँ पे हम इसी तरीके के वीडियोस बनाते हैं ताकि आप अपने ऑनलाइन कोचिंग सफ़र को और भी बेहतर बना सकें और अपने कोर्सेज को Teachmore के माध्यम से आप लॉन्च करके अच्छा पैसा कमा सकें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक रीच आउट कर सकें। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो में आपको पता चला कि कैसे आप इस स्किल के माध्यम से अपने business को, कोचिंग business को आसानी से ग्रो कर सकते हैं, उसको बेहतर बना सकते हैं। तो उसी के साथ साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। उसी के साथ साथ आप अपने कोर्सेज को बहुत ही आसानी से लॉन्च कर सकते हैं, हजारों लाखों स्टूडेंट तक उसको सेल कर सकते हैं Teachmore के माध्यम से। तो आज ही रजिस्टर करें Teachmore पे।